और कैसे हैं आप सब आप देख रहे हैं यूटूब का ग्याराले चैनल इस प्रित्वी का जो वायू मंडल है जो एट्मॉस्फियर है इसमें एप्रॉक्समेटली 21 परतिसत आक्सीजन पाया जाता है अगर ये आक्सीजन ना होता तो ना आप होते ना हम होते ना आम होता ना कुछ भी नहीं होता ना हमको यूटूब पे पढ़ाना पड़ता और ना ही आपको अलग-अलग वीडियो देखने पड़ते ये जो आक्सीजन है पहले जब प्रित्वी बना प्रित्वी धीरे-धीरे ठंडा हुआ कहा जाता है कि सूरी का एक टुकड़ा अलग हो गया और प्रित्वी देखने प्रित्वी का निर्माड अख पहले जब प्रित्वी बनी तो उसपर आक्सीजन नहीं था कर्मान Dragize ऑक्साइड जैसे बहुत सारे रेड्यूसिंग गैस थे लेकिन आक्सीजन नहीं था ये आक्सीजन फीर आयाा और यसको बनाने है किन जियों ने वो जी है साइनोबैक्टिरिया आज का जो अपना टाफिक है यह है साइनोबैक्टिरिया इसके बारे में हम लोग आद डीटे spielen में देखेंगे कि क्या साइनोबैक्टिरिया होते हैं और इनोंने कैसे जो primitive reducing atmosphere था अर्थ का उसको कैसे oxygen डाइच किया, कैसे ऑक्सीजन बनाया और किस तरह से ये हम लोगों के लिए helpful है नाम से किलिए है Sino Bacteria इससे पहले Bacteria के बहुत सारे lecture हो चुके हैं, बहुत सारे topic upload किये जा चुके हैं नाम से इस पर थाई, ये दो सब्दों से बना है, पहला Sino दूसरा, bacteria Sino का मतलब होता है blue नीला कलर Sino का मतलब होता है blue और Bacteria का मतलब Bacteria होता है कुछ ऐसे Bacteria होते हैं जिनका कलर जो है blue green होता है, लगप mir blue green color के bacteria होते हैं इन्हें Sino Bacteria कहा जाता है, ये एक ऐसा ग्रूप है बैक्टिरिया का जो आक्सीजनिक फोटो आर्टो ट्रोपिक प्रोकेरियोटिक आर्गेनिजम होते हैं क्या होते हैं आक्सीजनिक फोटो आर्टो ट्रोपिक प्रोकेरियोटिक आर्गेनिजम होते हैं oxygen का मतलब है हमने कहा कि जो primitive अर्थ था उसका जो atmosphere था उसमें oxygen नहीं था तो पहले जब जीव आये तो prokaryotic जीवों का विकास हुआ सबसे पहले जब पृत्रवी बनी तो सूच्म जीवों का विकास हुआ उन सूच्म जीवों में bacteria थे आर्ट की bacteria थे वो आये लेकिन उनमें oxygen उत्पन करने की छंता नहीं थी जो इसके अत्रिक्ष बैक्तिरिया है वो oxygen उत्पन नहीं कर सकते oxygen वही उत्पन कर सकता है जो photosynthesis करें आप लोगों ने plants में देखा होगा कि photosynthesis होती है वो carbon dioxide लेते हैं खाना बनाते हैं अपना और oxygen बाहर कर देते हैं और ये जो oxygen बाहर आती है इसी का उपियोग सभी यू respiration में करते हैं तो ये जो bacteria है जो cyanobacteria है ये bacteria और archibacteria के बाद आए जब ये आए तो क्या कि इन्हों ने इन्हों ने जो प्रितवी का reducing atmosphere था जिसमें oxygen नहीं था उसमें oxygen भरा भरने के लिए उन्हों नों क्या किया कि फोटो सिंथेसिस किया ये cyanobacteria जो होते हैं आक्सीजनिक होते हैं आक्सीजनिक का ये मतलब है कि ये फोटो सिंथेसिस में oxygen रिलीज करते हैं इन्हों ने atmosphere में बहुत सारा oxygen रिलीज किया जब oxygen रिलीज किया पूरे atmosphere में धेसाना oxygen आ उसके बाद लगातार बड़े बड़े जियों का विकास हुआ अगर यही आक्सीजन उत्पन ना हुआ होता तो इस पृत्वी की कहानी कुछ और होती कुछ और तरह के इस पे जियू होते तो जो साइनो पैक्तिरिया है वो आक्सीजनिक, फोटो आटोट्रॉपिक, प्रोकेरियोर्टिक आर्गेनिस्म होते हैं अगर कोई डैपिनिशन पूछे तो यही आप बताएंगे आक्सीजनिक का क्या मतलब है हमने कहा कि यह ऐसे जो हो जो फोटो सिंथेसिस में या आक्सीजन उत्पन करें तो आक्सीजनिक हो गए क्योंकि नाम से यह है आक्सीजन आक्सीजनिक हो गए आक्सीजन प्रोडियूस करें यह फोटो आटोट्रॉपिक मतलब ऐसे जो है जैसे प्लांट्स होते हैं अपना पोजन स्वयम बना लेते हैं फोटो सिंथेसिस करते हैं सूर के light लिए, carbon dioxide लिए, जल लिए और अपने के लिए glucose और carbohydrate बना लिए इसी तरह जो cyanobacteria होते हैं ये भी photo-artotropic होते हैं ये भी light की मदद से अपना portion swim बना लेते हैं और ये भी prokaryotic होते हैं क्योंकि सभी bacteria prokaryotic होते हैं तो जाहिर सी बात है कि cyanobacteria भी prokaryotic होंगे इस नहीं पाया जाएगा, कोई mitochondria नहीं होगा, कोई गॉल्डी बाटी नहीं होगी तो जितने भी eukaryotic अर्ग में लोते हैं वो सब इनमें भी absent होंगे एक fact है कि जो cyanobacteria है इनको जो है blue-green algae भी कहा जाता है यानि cyanobacteria are also called BGA BGA मतलब blue-green algae इनको blue-green algae भी कहा जाता है blue-green क्यों कहा जाता है क्योंकि इनका जो color होता है वो blue-green color का होता है कुछ pigments इनमें पाये जाते हैं जिसकी वज़ा से ये blue-green color के दिखते हैं जैसे plants होते हैं उनमें नहीं मानते हैं बलकि इनको एक algae मानते हैं और फिर इनको plant के रूप में treat करते हैं पहले जब सुरू-सुरू में इनकी पढ़ाई हो रही थी cyanobacteria की तो सुरू में इनको algae में रखा गया था जितने भी bornist थे जितने भी ये बनस्वती सास्प्री थे उन्होंने इसको blue-green कहा और फिर algae वाले समूं में जोड दिया था लेकिन अब जो recent study हुई है जो microbiologist होए हैं उनके अध्यन से ये बात इसपर्ष्ट हो चुका है कि ये algae नहीं है बलकि ये bacteria है तो आप लोग confuse नहीं करेंगे इस नाम से कि blue-green algae है तो ये algae हो रहा है ये blue-green algae का नाम है पहले कहा जाता था लेकिन ये algae नहीं क्या है bacteria हैं कौन-कौन से example cyanobacteria के हैं जैसे एनाबीना और नाउस्टाउग इनका नाम आप लोगों ने सुना होगा है एनाबीना और नाउस्टाउग ऐसे कई सारे example हैं cyanobacteria के लेकिन ये जो दो बहुत ही महत्पूर example हैं cyanobacteria के कौन-कौन से एनाबीना और नाउस्टाउग जो परकिरिया है यानि photo-artotropic की photosynthesis की उसमें ये भी जैसे plant में photosynthesis होता है सेम photosynthesis cyanobacteria में भी होता है carbon dioxide लेते हैं water चाहिए photosynthesis है photo मतलब light होता ही है तो light चाहिए और chlorophyll चाहिए तो क्योंकि ये plant तो है नहीं ये तो cyanobacteria है तो जो इनका chlorophyll होता है वो थोड़ा सा different होता है दूसरा plant के तरह से अलग होता है तो इन्हें bacterial chlorophyll के नाम से जाना जाता है अब ये जो पूरी परक्रिया हो जाएगी photosynthesis की उसके बाद क्या बनेगा फूट बनेगा एनर्जी बनेगी उसका नाम है glucose बनेगा इस glucose का opio cyanobacteria आपने उर्जा के उस्तोत के रूप में इस्तमाल कर लेगा फिर जो end product होगा oxygen चोंगी सब oxygen ही खाएं तो oxygen तो produce करेंगे तो ये पूरी परक्रिया है जिसकी वज़ा से cyanobacteria oxygen प्रोड्यूस कर रहा है और अपने लिए भोजन भी बना रहा है ये सेम परक्रिया आए आर्की बैक्टिरिया आए फिर cyanobacteria आए जब ये cyanobacteria आ गए तो देज आना इन्मूनी फोटो सिंतेजिस से oxygen उत्पन किया और पूरा जो atmosphere हो oxygen से भर गया फिर oxygen जब आ गया तो जो जितने भी oxygen पर जिंदा रहने वाले जीव हैं जैसे animals हैं, plants हैं, human beings हैं इन सबका देरे देरे फिर evolution हुआ तो ये इतना हो गया basic जानकारी हो गया cyanobacteria के बारे में अब देखते हैं कि cyanobacteria का जो सरीर होता है, जो सनरचना होती है, वो कैसा होता है तो यहां पी हमने दोनों दो एक्जाम पर दिये हैं, enabina और nostop, तो देख लेते हैं कि ये कैसे देखते हैं, ये है nostop, ये जो diagram बना है, ये nostop का बना है, ये कुछ filament की त दिखते हैं कई सारे से लिक दूसरे से मिलके कालोनी के रूप में एक फिलामेंट की तरा दिखते हैं, ये जो red color का बना हुआ है, ये heterocyst हैं, हेटरोसिष्ट जो होते हैं, ये बिसेस परकार की कोशिका होते हैं, जो नाइट्रोजन फिक्सेशन में सहलता करते हैं, क्या करते हैं, नाइट्रोजन फिक्सेशन करते हैं, हेटरोसिष्ट जो होते हैं, ये स्पेसल टाइप के सेल होते हैं, जिनमें नाइट्रोजन इसमें एक enzyme होता है hydrostis में जिसका नाम है nitrogenase और उस nitrogenase की help से इस जो रषै्प है hydrostis environment में nitrogen है। उसको whyl में fix कर देता है और इस nitrogen डांत जो है है प्लांट जो है अपने बॉडी में इसko अपायोग में लालता है है तो हेड़ो सिस्ट क्या होते है नािट्रोजन पिक्सिंग सेल होते है है जिन में नाउड्रोजिने Alrighty नाम ये ऑगड़े करते हैं यह पोटो सुंथेसिस और पिर प्लाइंट के लिए या साइनोबैक्टिरिया के लिए गुलुकोज बनाएंगे तो ये बात हो गई कि नास्टोप की उसी की समान है नावीनाँ, दूसरो साइनाबेक्टिरिया जो है वो है एनाबीना। एनाबीना भी कुछ इसी तरह का होता है नॉट्स्तोक की तरह खिडावेंटस होता है। लेकिन इसमें इक special सानचना पाय जाती है Archonet यह जो बीच में बढ़ा सा जो जोicus सेयर बना है यह है Achonet असल में यह जो यह kainit होते हैं, यह thick wild resistant spore-like समरजना होते हैं, यह sexual reproduction में इनका उपयोग होता है, जो यह kainit है, यह unfavorable condition में बनेगा, महलिया condition जो है, एना बीना के अनकूल नहीं है, तो क्या बना लेगा? यह है जो है एक नया पौधा बन जाएगा, तो यह kainit होते हैं, वो यह sexual reproduction में काम आते हैं, इसमें भी दोनों तरफ है जो यह kainit होता है, उसके दोनों तरफ है जो रेड़ वाले हैं, यह क्या है? हैं, हेटरोसिस्ट हैं, हेटरोसिस्ट चाहे जहां पी हो, चाहे यह नावीना में हो, चाहे माउस्टॉप में हो, उसका काम है nitrogen fixation का, तो यहां भी हेटरोसिस्ट nitrogen fixation करेगा, nitrogen fixation समझ गे ना, कि क्या मतलब होता nitrogen fixation का, आप लोग जानते हैं जो atmosphere है, जो यह wild bundle है, इसमें ल तो इस nitrogen को जो फिरी nitrogen environment में है, उसको fix करना, यानि स्वायल में लाके fix करना, क्या कहला हैगा? nitrogen fixation कहला हैगा, इन दोनों ही जियो में, यानि non-stop में और एना बीना में ये काम heterocyst द्वारा किया जाता है, इन heterocyst में nitrogenage नामक enzyme पाया जाता है, यही इसी वज़ा से nitrogen fixation होता है, तो यह दोनों जो है diagram नाश्टाउक के और एनावीना की, यह क्या है? syno bacteria है, तो यह ऐसे ही और सारे syno bacteria होते हैं, जो ऐसे दिखते हैं, अब यहां तक आप लोगोंने clear हो गया होगा कि क्या syno bacteria होते हैं, और उनकी body या उनकी सनरचना कैसे होती है, अब इनका economic aspect देख लेते सबसे बड़ा फायदा तो यही था कि इन्होंने oxygen बनाया, और फिर उसी oxygen से higher region का, जो plants and animals है, उनका evolution हुआ है, इसके अलावा क्या, इनका उपियोग हो सकता है, industry में, economic uses इनका क्या है, मनुसी इनको कैसे use कर सकता है, तो कुछ तरीके से इनको use किया जाता है, पहला तो यही ह सबसे है, yes CP के रूप में, yes CP, yes का मतलब हो गया single, c का मतलब हो गया cell, single cell, p से हो गया protein, yes CP, क्या हो गया भई, yes CP, संचिप्ट में single cell protein को, yes CP कहते हैं, yes CP, single cell protein, असल में, यह जो cell होते हैं, साइनो बैक्टिरिया का कोशिका होती है, उसमें काफी protein पाया जाता है, तो डेर सारी मात्रा में, जो है, साइनो बैक्टिरिया को growth करा लिया जाता है, और फिर उनको सुखा के, powder बना के, छोटे छोटे कैसूल बना लेते हैं, फिर इनका उप्योग, food supplement या protein supplement के रूप में, इस्तेमाल किया जाता है, इसी को कहा जाता है, single cell protein संचित में, yes, c, b कहते हैं, तो ये economic important हो गया, दूसरा है, bio fertilizers के root में, nitrogen fixation कर रहे हैं, nitrogen fixation ये भी कर रहे हैं, अब इनको अगर खेत में डाल दिया जाए, तो क्या करेंगी, ये nitrogen को fix करेंगे, और इस nitrogen का उप्योग, जो crafts ह होंगे, जो फसलें होंगी, उसको उप्योख कर लेंगे, तो plant क्या मिल जाएगा, nitrogen मिल जाएगा, जो किसान होते हैं, वो अपने खेत में, यूरिया जैसे, खार डालते हैं, कि उन्हें plant को nitrogen मिल जाए, और फिर उनकी अच्छी गुरोध हो, अगर इन ही को, जो cyanobacteria है, इनक खेत में डाल दिया जाए, तो वही काम ये कर देंगे, और फिर आपको बाहर से खाद डालने की जरूरत नहीं पड़ेगी, तो इनको जो है, बायो फटलाइजर की रूप में इस्तेमाल किया जाता है, बायो मतलब क्योंकि इनमे भी जीवान है, जीवित जीवान है, कोई artificial fertilizer तो है ने कि आप लोग कमपनी द्वारा किसी में, इंडस्री में इसे बनाया गया हो ये, तो लीविंग सल है ना, इनका उपियोग खाद की रूप में किया जा रहा है, तो बायो फटलाइजर को अगर हम कहें कि क्या होता है बायो फटलाइजर, तो जब कोई जीव या कोई माइक्रो आर्गिनिसम या उसका कोई प्रोड़क्ट फटलाइजर के रूप में इस्तिमाल किया जा है, तो उसे कहते हैं बायो फटलाइजर, साइनो बैक्टिरिया को भी बायो फटलाइजर के रूप में इस्तिमाल किया जाता है, जो धान का खेत होता है, उसमें एना बीन एलोली नामक साइनो वैक्टेरिया गुरो परता है जिसकी वज़ा से धान में जो है नाग्डोजन की सप्लाई होती है और धान की अच्छी फसल आती है उसकी प्रोड़क्टिविटी बढ़ जाती है तो यह दूसरा एकोनॉमिक इंपोर्टेंस है साइनो वैक्टेरिया का फि जिसको विभिन काम में इस्तेमाल हो सकता है तो यह इनका इकोनॉमिक इंपोर्टेंस है साइनो वैक्टेरिया का बाकी स्ट्रेक्चर और जो कैरेक्टेरिस्टिक फीचर है वो किलियर हो गया होगा तो आप लोग वीडियो रोग के पूरा लिख लें डाइग्राम बना लें और मुझे नहीं लगता कि साइनो वैक्टेरिया में और कुछ छूट रहा है तो आज के लिए इतना काफी है देखते रहे हैं ग्यान आदा